Good evening to all. आज अपन पढ़ने वाले हैं स्केबीज के बारे में। स्केबीज क्या होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। स्केबीज हेडिंग डालिएगा बच्चों, ये स्किन डिसऑर्डर है, इसके बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं स्केबीज के बारे में। हेडिंग डालिएगा स्केबीज। इसके अंदर पढ़ेंगे सबसे पहले स्केबीज क्या है उसका डेफिनेशन, उसके बाद में क्या-क्या कारण हो सकते हैं, उसके बाद में पढ़ेंगे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, और उसके बाद में पढ़ेंगे उसका diagnosis कैसे करेंगे और उसका Treatment कैसे किया जाता है उसके बारे में पढ़ेंगे। और उसके बाद में नर्सिंग मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, उसके बारे में पढ़ेंगे। और आपको इमेज के रूप में आपको दिख रहा होगा कि स्किन के ऊपर स्केबीज की वजह से इस प्रकार की कंडीशन उत्पन्न हो सकती है, ठीक है। ये, ये इस प्रकार से, अ, जो रेसेज है वो देखने को मिलेगा। इस डिजीज के अंदर उसका कैजुअलिटी ऑर्गेनिज्म, किस प्रकार के रेसेज है, किस प्रकार से Treatment करते हैं, ये इंपॉर्टेंट होता है, ये एग्जाम के अंदर आता है, ठीक है। उसके बाद में इसके बीज है, इसके बीज, अ, माइट है, ये इस प्रकार की इसके बीज होती है जिसकी वजह से क्या होता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन के अंदर इंफेक्शन होता है, स्प्रेड होता है, और ये खतरनाक है। स्किन की डिजीज के अंदर स्केबीज है वो बहुत खतरनाक है बच्चों। एक बार बीमारी पकड़ लेती है तो कई महीने कई साल तक बीत जाते हैं, खुजली बंद नहीं होती है। ये इतना खतरनाक स्केबीज है। इसके देखो, इसके सब बाल वाल देखो किस प्रकार से आप देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्केबीज का डेफिनेशन के बारे में कि ये क्या होती है। Scabies is a skin disorder, scabies is a skin disorder है ना। स्केबीज एक कंटाजियस स्किन डिसऑर्डर है जिसका कैरेक्टरिस्टिक feature है तेज खुजली निकलना, है ना। स्केबीज के अंदर क्या होता है, तेज खुजली होती है, ऐसे लोग खुजलाते ही रहते हैं, तेज खुजली देखने को मिलती है किसके अंदर, स्केबीज के अंदर तेज खुजली निकलती है, ये इसकी विशेषता होती है। कॉजेज की बात करते हैं, सार्कोप्टेज स्केबाई, सार्कोप्टेज स्केबाई इसका क्या है, कैजुटिव ऑर्गेनिज्म है। बच्चों ध्यान रखना है, सार, सार्कोप्टेज इसके स्केबीज है ना, सार्कोप्टेज स्केबीज, स्केबीज के अंदर एस आया है और सार्कोप्टेज के अंदर भी एस आया है, ऐसे भी आप याद रखते हो। इसका कैजुटिव ऑर्गेनिज्म है, इंपॉर्टेंट है। A causative organism of the scabies disease, scabies disease का कैजुटिव ऑर्गेनिज्म है सार्कोप्टेज स्केबाई, ठीक है, ये ध्यान रखना है। दूसरा है ये स्किन डिसऑर्डर होता है, इसके अंदर तेज खुजली चलती है, ये इसकी विशेषता है, इससे अपन मालूम कर सकते हैं। उसके बाद में Clinical feature की बात करें, तेज खुजली चलना, इंटेंस इचिंग, खुजली नाइट के समय और तेज हो जाती है, प्रेजेंस ऑफ सुपरफिशियल ब्रो, और उसके बाद में सुपरफिशियल ब्रो देखने को मिलेगा। एडल्ट में स्केबीज के होने की संभावना निम्न जगहों पे होती है, आर्म पिट्स है ना, भुजाओं में, ब्रेस्ट के आसपास, फिंगर के बीच में, sole of the feet, male external genital के आसपास और बटेक्स पर। धीरे धीरे ये पूरे बॉडी को अफेक्ट कर देती है। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई गई है इसमें, स्केबीज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई गई है कि स्केबीज के अंदर क्या-क्या Clinical feature देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले स्केबीज की खासियत ये होती है कि स्केबीज है तेज खुजली चलती है, इसके अंदर नाइट के अंदर जो इचिंग होती है वो और बढ़ जाती है, और इसके अंदर क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ सुपरफिशियल ब्रो है ना, इसके अंदर स्किन का कलर है वो ब्रो जैसा देखने को मिलेगा, अपन नीचे के अंदर बात करेंगे। उसके बाद में आर्म पिट्स, ब्रेस्ट के आसपास, फिंगर के बीच में, sole of the feet, male के जेनिटल एरिया के पास में और बटेक्स वाली जगह पे, और धीरे धीरे पूरे शरीर के अंदर खुजली जैसी कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। क्या कंडीशन कहलाती है? स्केबीज के लक्षण देखने को मिलते हैं। इसके अंदर रोगी में मौजूद Clinical feature को देखना, बोरो में कैजुटिव माइट्स सार्कोप्टेज स्केबीज का पता लगाना। इसके अंदर बोरोस का मतलब क्या होता है कि स्किन के लेसिन्स होते हैं, उसके अंदर स्किन का जो लेसिन्स है इसके बारे में देखो आगे मैं बताता हूं आपको। इसके बाद में क्या है, इसके भी Treatment की बात करें, Treatment की बात करें कैसे मालूम करेंगे? मालूम करने के तो Clinical feature जिसके अंदर तेज खुजली आएगी, रात में खुजली बढ़ेगी, उसके बाद में बुरो के फीचर देखने को मिलेंगे। मैंने आपको यहाँ पे इंग्लिश के अंदर दिया हुआ होगा तो उसके अंदर देखने को मिलेगा। यह है a fine greyish brown thread like red line that may be difficult to see on the stratum corneum of the skin. B U double R O burrows. Burrows का मतलब ये हुआ कि स्किन के ऊपर इस प्रकार के रेसेज, इस प्रकार की इचिंग, जिसके अंदर क्या होगा, fine greyish brown thread like red line देखने को मिलेगी, वो भी कहां पे, stratum corneum of the skin पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये कंडीशन देखने को मिलती है।
उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं इसका Treatment के बारे में। स्केबीसाइड ड्रग्स का यूज किया जाता है, मतलब स्केबीज को डिस्ट्रॉय करने के लिए स्केबीसाइड ड्रग्स यूज किया जाता है। इसके अंदर kill the scabies, scabicide drugs वह ड्रग्स जो स्केबीज है उसको क्या करना, किस क्या करने का काम करती है, किल करना, किल यानी मारना, जिसके अंदर परमेथ्रिन, लिंडेन, बेन, बेंजाइल, बेंजोट, है ना, ये आदि ड्रग्स दिया जाता है। ये किस प्रकार की दवाइयां हैं, स्केबीसाइड ड्रग्स है, जिसके अंदर स्केबीज है उसको क्या करेगा, नष्ट करेगा। ये इनकी क्या है, ड्रग्स ऑफ चॉइस। उसके बाद में खुजली के लिए एंटी हिस्टामिन यूज करते हैं, क्योंकि स्केबीज एक हाई कंटेजियस डिजीज है, अतः रोगी के साथ उसके संपर्क में आने वाले सभी फैमिली मेंबर को भी Treatment किया जाता है, क्योंकि स्केबीज एक ऐसी कंडीशन होती है जो उनके कोई भी कांटेक्ट में आएगा उसको भी हो जाता है, ठीक है ना। मान लीजिए उसका Treatment चल रहा है, घर में किसी को और को है तो वो ठीक हुआ, उसके बाद में उसको वापस हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से पूरे फैमिली का इसका Treatment चलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये बहुत ही खतरनाक है, इस बात को भी क्या रखें, ध्यान रखें। इसके बाद में नर्सिंग मैनेजमेंट की बात करें, रोगी को जनरल हेल्थ स्टेटस और Clinical feature की सीवियरिटी का असेस करना है। रोगी को डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब्ड स्केबीसाइड्स प्रॉपरली यूज करना है। ऐसा नहीं है कि दवाई थोड़ा कुछ लिया, थोड़ा ठीक हुआ, उसके बाद में छोड़ दिया, नहीं। जब तक स्केबीज के जो <clears throat> उसके लक्षण है, इंफेक्शन है बॉडी के अंदर है, जीरो परसेंट तक खत्म नहीं होता है तब तक वापस होने की संभावना रहती है। इसलिए प्रॉपर रूप से डॉक्टर जिससे बोलते हैं उस हिसाब से दवाइयां लेनी होगी। रोगी को पर्याप्त पर्सनल हाइजीन बनाए रखने और वेल बैलेंस डाइट लेने की सलाह देते हैं। रोगी के साथ उनके संपर्क में आने वाले सभी फैमिली मेंबर का Treatment भी करें, चाहे उसमें रोग के लक्षण मौजूद नहीं हो। इसके, इसके भी साइड ड्रग्स के लगने के साथ रोगी के कपड़े बिस्तरों को अच्छे से धोएं तथा तेज धूप में सुखाएं। रोगी और परिजनों को डिजीज के कंटेजियस होने के बारे में बताएं तथा उसके स्प्रेड को रोकने के लिए प्राप्त सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। रोगी को स्केबीसाइड एजेंट को ड्राई स्किन पर ही यूज करने की सलाह देनी है, क्योंकि मॉइस्ट स्किन पर इसका एब्जॉर्प्शन तेजी से हो जाता है, जिससे सेंट्रल नर्व सिस्टम संबंधित सेंट्रल नर्व सीएनएस होता है संबंधित साइड इफेक्ट आने की संभावना रहती है। जो सेंट्रल नर्व सिस्टम है, जो ऑर्गन है, जो उसमें क्या होगा कि साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। बच्चों इसके अंदर यह बताया गया है कि जो स्केबीसाइड्स ड्रग्स जो स्केबीज को डिस्ट्रॉय करते हैं उसको पूरा शरीर के मान लीजिए स्नान कर लिया, स्नान करने के बाद में पूरा ड्राई हो गया और उसके बाद में लगाना है, नहीं तो जो नमी वाली जगह पे लगा दिया, ऐसी कंडीशन के अंदर बॉडी के जो central part of the body जिसमें ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, उसके अंदर साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जल्दी से क्या हो जाएगी, एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो ये ध्यान रखना है। क्या क्या ध्यान रखने के लिए बोला गया है, नर्सिंग मैनेजमेंट, जनरल हेल्थ, उसकी सीवियरिटी, क्या क्या सिम्टम देखने को मिलते हैं उसको देखना है, प्रॉपर रूप से दवाई लेनी है और उसके बाद में पर्सनल हाइजीन बनाए रखना है, वेल बैलेंस डाइट लेना है। उसके साथ साथ में जो भी स्केबीज वाले मेंबर जिसके घर में स्केबीज की बीमारी है उनको भी तो दवाई लेनी है, कपड़े हैं धूप में सुखाने हैं, तेज धूप में सुखाने हैं, उनके बिस्तर अलग होने चाहिए, उनके साथ साथ में उनके फैमिली को भी क्या करना है, Treatment करना है, उसका भी Treatment करना है, ठीक है। साथ में इसके अंदर क्या होता है, इसके भी इसके भी साइड साइडल जो ड्रग्स होती है वो ड्राई स्किन के ऊपर ही लगाना होता है। इस बात को क्या रखें, ध्यान रखें, इमोशनल सपोर्ट देना है। और ये कंडीशन इस प्रकार से देखने को, इसके भी है उसकी खुजली है देखने को मिले, बहुत खतरनाक होती है, बहुत ही खतरनाक होती है। इंग्लिश के अंदर भी मैं थोड़ा आपको समझा देता हूं, मैंने पीडीएफ ग्रुप के अंदर रात को ही भेज दिया है, मैंने ये पीडीएफ आपको बच्चों ग्रुप के अंदर भेज दिया है, ठीक है। जिन लोगों को पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है, मैसेज कर सकता है ग्रुप में, <coughs> व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकता है, nine four seven zero four eight one six eight one, इस पे मैसेज कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको परमिशन मिलेगा तो आपको पीडीएफ है वो आपको मिलता जाएगा, ठीक है ना। A parasite skin disorder caused by the infestations of Sarcoptes scabiei, जिसको बोलते हैं इच माइट। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करते हैं तो फोर टू सिक्स वीक इसके भी डिजीज हो जाती है, बॉडी के अंदर एंट्री होती है तो फोर टू सिक्स वीक के अंदर उसके सिम्टम है वो अपीयर होते हैं। असेसमेंट, इंटेंस प्लूराइटिस खुजली है स्पेशली एट नाइट, उसमें नाइट के अंदर देखते हैं। दूसरा असेसमेंट करेंगे ब्रोज के बारे में, fine greyish brown thread like red देखने को मिलेगा, कहां पे, स्ट्रेटम कॉर्नियम की स्किन की लेयर है वहां पे। इंटरवेंशन के अंदर मैंने आपको बताया था क्या क्या नर्सिंग इंटरवेंशन करेंगे। Topically application of scabicide such as lindane cream यूरेक्स या परमेथ्रिन फाइव परसेंट, ठीक है ना, किल द माइट्स. ये क्या है, माइट्स को डिस्ट्रॉय करने का काम करती है। साथ ही साथ में एक बात और ध्यान रखना है, Lindane cream should not be use in children younger than age two, मतलब दो साल से ऊपर वाले बच्चों के अंदर do not use be children younger than age कितना, दो साल, दो साल से कम वाले बच्चों को नहीं यूज करना है, क्योंकि of the risk of the neurotoxicity और सीजर्स। छोटे बच्चों के अंदर, दो साल से कम वाले बच्चों के अंदर यूज करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में न्यूरोटॉक्सिसिटी हो सकती है, नर्व से संबंधित उनको दिक्कत आ सकती है और बच्चे को क्या आ सकता है, सीजर आ सकता है। इसलिए लिंडेन ड्रग्स है या क्रीम है वो यूज नहीं करनी है, ये थोड़ा सावधानी बरतनी है। Application should be, application should be preceded by the warm soap and water bath. ये जो क्रीम लगाते हैं इसको application should be preceded by the warm soap और वाटर इनके साथ में करना है। Skin must be dry, skin कैसी होनी चाहिए, ड्राई होनी चाहिए, cool, dry and cool before the application of the lotion. उसके बाद में lotion is left in the place eight to fourteen hour before it washed out. आठ से चौदह घंटा के बाद में लोशन है, जो क्रीम है वो लगाया है, उसको क्या कर देना है, हटा देना है, उसको वॉश कर देना है। तो यही बच्चों था, एक छोटा सा टॉपिक था इसके बीच के बारे में जो आपको मैंने आपको बताया, ठीक है। तो आज इतना ही, धन्यवाद।